Hello everyone, welcome to Education Rise. आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक हम करने जा रहे हैं इंग्लिश का class 12 के लिए, और वो है सेक्शन बी का जो unseen passage होते हैं। कई सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर unseen passage थोड़ा सा बताइए किस तरीके से हम अटेंड करें और किस तरीके से unseen passage को करें ताकि हमारा टाइम जो है वो बच जाए और पूरे में से पूरे हम, आ, नंबर लावें। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको unseen passage को अटेंड करना है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि आपका जो सेक्शन बी का चौथा प्रश्न आएगा, read the passage given below and answer the questions that follows. तो यहाँ पर आपको सबसे पहले पैसेज नहीं पढ़ना है। आज से पहले आपने, अ, ये आप, आपने ये कहते हुए सुना होगा कि सबसे पहले आपको पैसेज पढ़ना है, उसके बाद क्वेश्चंस पढ़ने हैं, फिर से पैसेज पढ़ना है और फिर से आंसर, अ, क्वेश्चन पढ़ के फिर से पैसेज पढ़ना है। इस तरीके से अगर आप पढ़ोगे ना तो सबसे ज़्यादा आपका टाइम खराब होगा और आपको कम से कम दो बार से तीन बार तो पैसेज पढ़ना पड़ेगा। मैं आपको ये तरीका बताऊंगा कि सबसे पहले आप पैसेज न पढ़ करके इसके जो क्वेश्चंस नीचे दिए हुए होते हैं उन प्रश्नों को पढ़िए और प्रश्न अच्छी तरह से पढ़ने के बाद में फिर आप पैसेज को पढ़ेंगे। तो क्या होगा इससे कि प्रश्न आपके दिमाग में रहेंगे और जब पहली बार ही आप पैसेज पढ़ोगे तो उसी समय आपको पता रहेगा कि हाँ ये किसी न किसी प्रश्न का आंसर है। तो उसी समय आपको आधे आंसर तो मिल जाएंगे और दूसरे अगर कुछ बच भी जाते हैं तो दोबारा एक बार पैसेज पढ़ने पर आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। तो इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसेज को मात्र दो बार पढ़ना पड़ेगा। हालांकि पहली बार में ही आपको सारे आंसर मिल जाएंगे, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी तो आपको दो बार पैसेज पढ़ना पड़ेगा, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो आइए सबसे पहले देखिए हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि, अ, पहले प्रश्न हम देख लेते हैं और उसके बाद में हम इसके आंसर देखेंगे और किस तरीके से कम से कम समय में आप इसको अटेंड कर पाते हैं। प्रश्न लिखा हुआ पहला है, what type of city has Delhi grown into. Delhi जो है किस प्रकार की सिटी बन गई है। नेक्स्ट दूसरा प्रश्न है, what is expressed by Kurian Joseph about Delhi. Kurian Joseph, अ, जो हैं इन्होंने दिल्ली के बारे में अपने भाव व्यक्त किए हैं। क्या भाव इन्होंने व्यक्त किए हैं, क्या बात इन्होंने कही है। अब ये देखिए प्रश्न आपको दिमाग में रखने हैं। पहली बार में ही आपको सारे के सारे प्रश्नों के आंसर मिल जाएंगे, दूसरी बार आपको पैसेज पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट लिखा हुआ है कि what does Kuldeep Singh say as an urban planner. एक अर्बन प्लानर के तौर पर कुलदीप सिंह क्या कहते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है four, what are tots lots. Tots lots क्या है। और उसके बाद में नीचे हम इसके आंसर भी देखेंगे। और उसके बाद में एक और प्रश्न है जिसमें आपको, अ, एक जो वर्ड है उसका एक सिमिलर और उसका एक एंटोनिम ढूंढना है, तो वो भी आपको इसी में से मिल जाएंगे। आइए अब ये प्रश्न आपके दिमाग में है और अब यहाँ पर हम पैसेज पढ़ेंगे और देखना पहली बार में आप सारे आंसर्स दे दोगे। मैं पैसेज पढ़ता हूँ, लिखा हुआ है Delhi has grown into a city that shuns children. अब देखिए पहला प्रश्न हमारा ये था कि दिल्ली किस प्रकार की सिटी रही है या किस प्रकार की सिटी जो है बन गई है। तो पहला प्र-, प्रश-, पहले प्रश्न का जवाब हमारा पहले सेंटेंस में से मिल गया कि Delhi has grown into a city that shuns children. जो क्या करती है, सन्स का मतलब होता है बच्चों को खेलकूद के अवसरों से दूर रखना, खेलकूद की सुविधाओं से उन्हें दूर रखना। तो दिल्ली, अब ये पहले प्रश्न का आंसर हो गया आपका, ठीक है। प्रश्न देखिए यहाँ पे क्या था, प्रश्न लिखा हुआ है यहाँ पर, आ, मैं आपको दिखा देता हूँ कि what type of city has Delhi grown into. Delhi किस प्रकार की सिटी हो गई है। तो दिल्ली अब यहाँ पर देखेंगे कि Delhi has grown into a city that shuns children. Okay, हो गया आपका आंसर। इसे आगे भी अगर लिखते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ तक भी अगर आप लिखते हैं ना तो आपका पूरा में से पूरा नंबर आपको मिल जाएगा। दूसरा प्रश्न देखिए क्या है, what is expressed by Kurian Joseph about Delhi. मैं प्रश्न आपको इसलिए पहले पढ़ा रहा हूँ कि प्रश्न आप अगर पहले, ये तो मैं अभी प्रैक्टिस करा रहा हूँ इसलिए दो बार तीन बार हम प्रश्न पढ़ रहे हैं, लेकिन आप जब एग्जाम में जब आप जाओगे तो एग्जाम में आपको सबसे पहले एक बार प्रश्न को पढ़ लेना और उसके बाद सीधा आपको पैसेज पढ़ना है, आपको आंसर मिलते जाएंगे। तो प्रश्न आप ध्यान में रखेंगे, उसमें क्या होगा कि जहां उत्तर आएगा ना वहीं पर आप मार्क कर दोगे कि हाँ ये किसी न किसी प्रश्न का आंसर है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जोसेफ जो है, इन्होंने कुरियन जोसेफ, इन्होंने दिल्ली के बारे में क्या कहा है। तो अब यहाँ पर हम आगे फिर से पैसेज पढ़ेंगे और इसका आंसर जहाँ आएगा वहाँ हम रुक जाएंगे। आगे बढ़ेंगे। It is now an urban sprawl. Its development model is skewed in favor of motorized traffic and commercial capital, capitalization. This has snatched playfield from kids with vehicles both stationary and on the move occupying every inch of space available. The roads and even lanes and bylanes are out of bounds for the little ones. Unlike in American and European cities, there are few public spaces where one can hang, uh, hang out. No wonder our children spent a lot of time indoors, glued to the TV, PC and mobile screen. It's time, urban planning experts say, to reconsider Delhi's growth with the welfare of its children in mind. Next पढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ जहाँ आंसर आएगा ना वहाँ अपने आप हम रुक जाएंगे। अब यहाँ तक जो हमने चार प्रश्न पढ़े उसमें से किसी का आंसर नहीं था, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट जज Kurian Joseph expressed his anguish at the shrinking playing spaces for children in Delhi. अब देखिए ये दूसरे प्रश्न का आंसर आ गया, सीधा सीधा आपको आंसर मिल रहा है, आपको कुछ भी नहीं करना है। तो आ, हमने देखा था एक कुरियन जोसेफ नाम आया था, ये रहा Kurian Joseph, and he was the जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, है ना। अपने सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे कुरियन जोसेफ, इन्होंने अपने भाव व्यक्त किए थे, है ना। एक्सप्रेस्ड his anguish, वो अपना दुख व्यक्त करते हैं, वो अपनी तकलीफ, अपने दुख भरे भाव व्यक्त करते हैं। At the sinking, at the shrinking playing space for children in Delhi. तो इन्होंने भी दिल्ली में बच्चों के खेलने के लिए जो पर्याप्त स्पेस नहीं है, खुला स्थान नहीं है, इस पर इन्होंने अपना दुख व्यक्त किया था। तो ये हो गया दूसरे प्रश्न का आंसर आपका, ठीक है। स्पष्ट रूप से यहाँ पे लिखा हुआ है, इसलिए इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि पहले आप लोग क्वेश्चन पढ़ लीजिए और आपको दोबारा पैसेज पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी लगभग लगभग, ठीक है। एक बार में ही आपका सारा कंप्लीट हो जाएगा और आ, अगर आपने दो बार तीन बार पैसेज पढ़ा तो ध्यान रखना टाइम कितना आपका खर्च होगा। और जैसे ही हमारा टाइम ज़्यादा जाता है तो हमारे हाथ पाँव एग्जाम में फूलना शुरू हो जाते हैं और फिर हम हड़बड़ाहट में सही आंसर नहीं दे पाते हैं। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न क्या लिखा हुआ है, What does Kuldeep Singh say as an urban planner? तो अर्बन प्लानर के तौर पर कुलदीप सिंह क्या कहते हैं, तो यहाँ पर हम देखेंगे, आगे बढ़ेंगे, हमने जहाँ तक पढ़ लिया था उससे आगे बढ़ेंगे। देखिए यहाँ पर तो हमने ये जोसेफ के बारे में पढ़ लिया, आ, पढ़ लेते हैं थोड़ा सा इसको एक बार और। The condition of the parks in the city he said in the letter was a serious violation of human rights of children, as it was their right in their tender times to have a decent environment to play and frolic around. अब इतना पूरा सा अगर आप नहीं भी लिखते हैं तो अगर इतना सा भी लिख देते हैं यहाँ तक, तब भी आपका काम चल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कुलदीप सिंह, अब देखिए कुलदीप सिंह एक नाम आया था और यहीं से कुलदीप सिंह शुरू होते हैं, तो हमें ध्यान देना है कि ये भी किसी न किसी प्रश्न का, हमारे तीसरे प्रश्न का आंसर है। Kuldeep Singh an architect and urban planner. Who is the, who is Kuldeep Singh? तो कुलदीप सिंह जो है एक आर्किटेक्ट है और एक अर्बन प्लानर है। Who worked with DDA during 1956 to 57 to bring out Delhi's first master plan. अब ये आपको नहीं लिखना है, है ना। अब ये इन्होंने काम किया था डीडीए के साथ उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन के दौरान जो है दिल्ली का जो पहला मास्टर प्लान था उसको लाने में इन्होंने काम किया था। ये नहीं लिखना है, हमें लिखना है एक्सप्लेन्ड। उन्होंने क्या एक्सप्लेन किया है, तो उन्होंने explained how initially children's needs were the town planners priority, कि कोई भी जो टाउन प्लानर होता है उसकी जो प्रायोरिटी होती है उस पर बच्चों की आवश्यकताओं का स्पष्ट रूप से ध्यान रखा, रखा जाता है। मतलब इनिशियली प्रारंभिक तौर पर बच्चों की आवश्यकताओं का ध्यान रखा जाता है। तो ये आपका हो गया तीसरे प्रश्न का आंसर। ठीक है, और फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है space standard were set very rationally and in every neighbourhood a huge open space was reserved for children which we called tots lots. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर एक प्रश्न और है टॉट लॉट्स। तो टॉट लॉट्स क्या होता है, ये इसका आंसर आ गया। ठीक है ना, यहाँ से देखिए space standard were set very rationally In the, in every neighborhood a huge open space was reserved for children which we called tots, tot lots. अब यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट प्रश्न, हम यहाँ हमारा यही प्रश्न है, what are tot lots. Tot lots क्या है, मतलब जो खुली जगह होती है, जो खुली जगह बच्चों के खेलने के लिए है ना रखी जाती है, वो टॉट लॉट्स कहलाती है, जहाँ पर बच्चे खेल सकते हैं। तो ये रहा नेक्स्ट प्रश्न का हमारे आंसर। इस तरीके से अगर आपने पहले क्वेश्चंस पढ़ लिए और तो आपके सारे के सारे आंसर्स आपको पहली बार में ही मिल जाएंगे। ठीक है, ये है क्या है, तो जो ह्यूज ओपन स्पेसेस होते हैं, जो विशाल खुले जो स्थान होते हैं जो बच्चों के लिए रिजर्व रखे जाते हैं, रिजर्व फॉर चिल्ड्रन, उनको हम क्या कहते हैं, tot lots. This was the place where we thought children would get a space to play and mingle with each other and we kept it away from roads. तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, बच्चों को सड़कों पर जाने से रोकेंगे और ये बच्चे इन खुले स्थानों पर खेलेंगे। अगर ये खुले स्थान नहीं रहे तो फिर आपने देखा होगा बच्चे सड़कों पर खेलना शुरू कर देते हैं।
Recalled Singh. Singh means Kuldeep Singh. However, due to administrative reasons, the idea of law, idea of tot lots had to be dropped and regret, regrettably was never entertained again. तो ये हमने यहाँ पर देखा। और उसके बाद में, अब इसके बाद में अगर आपके सारे प्रश्न हो जाते हैं तो फिर आपको नेक्स्ट पैसेज पढ़ने की आवश्यकता नहीं है ना। ये जो बी, जो बाद, बाद वाला जो पैसेज है इसे आप छोड़ भी सकते हैं, लेकिन अगर आपने पहले इसको पढ़ा बिना क्वेश्चंस पढ़े तो फिर आपको पूरा पैसेज पढ़ना पड़ेगा, आपका यहाँ पर भी टाइम वेस्ट होगा। तो ये मैंने तरीका बताया, सबसे बेस्ट तरीका how to attend passage, how to give answers of the questions from the passage. तो पैसेज में से पूछे गए प्रश्नों के आंसर आपको कैसे देना है, ये सबसे बेस्ट तरीका है। चलिए अब यहाँ पर एक बार हम फिर से देख लेते हैं इसके आंसर्स क्या क्या हैं। तो पहला प्रश्न है what type of city has Delhi grown into. Delhi किस प्रकार का की सिटी में परिवर्तित हुई है, आपको लिखना है Delhi has grown into a city that shuns children, जो बच्चों को खेलने कूदने की सुविधाओं से दूर रखती है। Children here have no play fields और पब्लिक प्लेसेस टू हैंग आउट, बच्चों के पास यहाँ पर खेलने के लिए मैदान नहीं है। दूसरा प्रश्न है what is expressed by Kurian Joseph about Delhi. Kurian Joseph जो कि दिल्ली के बारे में इन्होंने अपने भाव व्यक्त किए हैं, क्या कहा इन्होंने, आप लिखेंगे Kurian Joseph a Supreme Court जज has expressed his pain over the shrinking playing space for children in Delhi. तो इन्होंने दिल्ली में बच्चों के खेल सुविधाओं के अभाव को, अभाव पर अपना, अपने पेन को इन्होंने जो है वो अभिव्यक्त किया है। नेक्स्ट है what does Kuldip Singh say as an urban planner. एक अर्बन प्लानर के तौर पर कुलदीप सिंह क्या कहते हैं, लिखेंगे आप Kuldip Singh a former architect and urban planner says that initially children's needs were the town planners priority and that huge open spaces were reserved for children to play and mingle with each other. He hopes the few open spaces for kids are restored. ये हमने अभी देख लिया। एंड नेक्स्ट है what are tot lots. Tot lots क्या है, तो tot lots are huge open spaces reserved for children to play in every neighbourhood. बच्चों के लिए जो खुला स्थान छोड़ा जाता है, जो स्पेस ओपन स्पेस छोड़ा जाता है, उसे हम टॉट लॉट्स कहते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 है find the similar words for correct and an antonym for separate from the passage. Correct के लिए आपको सिमिलर वर्ड ढूंढना है और सेपरेट के लिए आपको एंटोनिम वर्ड ढूंढना है पैसेज में से। तो हमने जो पढ़ा था इसमें इसके लिए आएगा करेक्ट के, करेक्ट के लिए राइट वर्ड है, ये आपको पैसेज में मिल जाएगा, ठीक है। एंड नेक्स्ट जो एंटोनिम है इसके लिए, एंटोनिम के लिए आएगा मिंगल शब्द है ना, मिंगल इस पैसेज में यहाँ पर आया हुआ है। ओके, तो ये हमने किया एक पैसेज, फर्स्ट पैसेज हमने इस किया, इस तरीके से आपको आंसर्स देने हैं और इसका जो नेक्स्ट पैसेज है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, अपने मित्रों के साथ भी इसे शेयर करेंगे और लगातार हमारे साथ बने रहेंगे इसी प्रकार की तैयारी के लिए। Thank you very much.